Hello friends, this is Manal, welcome to my channel. मेरे चैनल में आपको स्वागत है। आज हम बात करेंगे Ethereum का Tokenomics के साथ में कंपैरेटिवली एनालिसिस विथ Polkadot का Tokenomics, क्योंकि दोनों के दोनों के अंदर सिमिलरिटी ऐसा है, दोनों की सप्लाई अनलिमिटेड है, दोनों ही Inflationary टोकन है और दोनों भी जो काम करे फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रांग है और दोनों हम समझते हैं कि Polkadot may be the Ethereum killer, ऐसा करके हम टैगलाइन भी बना के चुके हैं। तो मेरा जो पिछला वीडियो था Polkadot के बारे में, उसमें मैंने बताया था कि Polkadot के अंदर फंडामेंटली बहुत ही अच्छी है, लेकिन उसकी Tokenomics में थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा गड़बड़ है। तो चलिए फिर भी टोकन्स के अंदर थोड़ा सा आज एनालिसिस करेंगे, फंडामेंटल के साथ में थोड़ा सा समझेंगे एक्चुअली Tokenomics कैसे काम करेगा अगर इस दोनों की प्राइस को बढ़ाने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरा ये डिस्क्लेमर है, this video is only for the educational and information purpose. If you want to invest in any token or any coin, then please do your own research. तो फ्रेंड्स, Ethereum का जो Website है यहाँ पे आने के बाद में हम थोड़ा सा चेक करेंगे एक्चुअल में Ethereum का तो सप्लाई जो है वो तो अनलिमिटेड है एंड Polkadot का भी सप्लाई है वो भी अनलिमिटेड है, लेकिन फिर भी इन्फ्लेशन होने के बाद बावजूद Ethereum कैसे प्राइस को इंक्रीज करके ले रहा है या फिर Ethereum की प्राइस इतना सस्टेन कैसे हो रहा है, तो उसके थोड़ा सा हम बात करते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए Ethereum में जो काम करे उसका ये जो यूटिलिटी है क्या है। Ethereum के अंदर जो यूटिलिटी है, एक तो उसके अंदर डी एप्स है, तो डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन जितने सारे Ethereum पे बना हुआ है उसको बनाने के लिए Ethereum आपको लॉक करके रखना पड़ता है, यानी टोटल फाइनेंशियल लॉक जिसको बोलते हैं टोटल वैल्यू लॉक, टीवीएल बोल के जिसको जो बोलते हैं टोटल वैल्यू लॉक। अभी तक टोटल वैल्यू लॉक कितना हुआ है Ethereum 55.72 बिलियन डॉलर का Ethereum टोटल लॉक हुआ है, यानी इतना अमाउंट का Ethereum अभी भी लॉक हुआ है। इसके वजह से क्या हो गया, सप्लाई जो है ना Ethereum का जो अमाउंट ऑफ Ethereum सप्लाई वो वहां पे फिक्स है, यानी आपको दिख रहा है सप्लाई में है, लेकिन ये एक्चुअली ये अमाउंट है ना एक तरह का स्टेकिंग करके लॉक करके रखा गया है, तो ये अभी सप्लाई से हट चुका है, समझ के चलिए। तो ये अभी बेचेंगे नहीं, तो जो टेम्पररी बेसिस पे जो लॉक हो रहा है ये भी आपकी प्राइस में इफेक्ट करता है, ठीक है। ये हो गया एक पॉइंट। नेक्स्ट, अभी जो यहाँ पे देखिए ट्रांजैक्शन टुडे कितना हुआ है अभी तक, 1.118 मिलियन ट्रांजैक्शन हुआ है। और देखिए जो ट्रांजैक्शन होता है, ट्रांजैक्शन का जो गैस फीस रहता है, गैस फी में दो चीज रहता है, एक तो रहता है बेसिक फीस और एक रहता है और एक रहता है स्पीड को एनहांस करने के लिए एक अलग से टिप्स फीस।
ठीक जैसे कि आपको कुछ ट्रांजेक्शन करना है, आपने बेस फी दे दिया, लेकिन दूसरा बंदा ने आपके बेस फीस से भी ऊपर का एक प्राइस दे रहा है तो उसका ट्रांजेक्शन ज्यादा पहले होगा। तो वो जो एक्स्ट्रा पे किया, जैसे कि एक फीस को करने, एक ट्रांजेक्शन को करने के लिए खर्चा था दस रुपये, लेकिन भाई ने दिया दूसरा बंदे ने बारह रुपये, तो जो दो रुपये जो एक्स्ट्रा दिया वो दो, दो रुपये को बोलते हैं एडिशनल चार्जेस, अभी एडिशनल फीस जिसको बोलते हैं। तो वो जो एडिशनल फीस जो होता है उसी फीस को ही माइनर को आज रिवार्ड देते हैं, ओनली उतना ही। और जो दस रुपए का जो बेस फीस रहा वही दस रुपए के बेस फीस को वो बर्न करते हैं। तो उसी की वजह से क्या हो गया, मार्केट में जो सप्लाई था वो घट रहा है, लेकिन मार्केट में तो इन्फ्लेशन तो हर साल आ रहा है ना। लेकिन इसमें एक चीज ऐसा है, जो सालाना जो इन, जो इन्फ्लेशन जो आ रहा है, जो रेट ऑफ इन्फ्लेशन हो रहा है साल में, वो अमाउंट और अपना जो बेस अमाउंट जो बर्न हो रहा है, बर्न अमाउंट टोटल सालाना इन्फ्लेशन रेट से ज्यादा है। तो उसकी वजह से क्या होगा, इन्फ्लेशन तो हो रहा है लेकिन ये टोटल सप्लाई में से फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि बर्न हो रहा है उससे ज्यादा। जितना एंट्री हो रहा है मार्केट में उससे ज्यादा बर्न हो रहा है। और साथ ही साथ कुछ अमाउंट, बहुत सारा अमाउंट वो टीवीएल टोटल वैल्यू लॉक है फॉर the D apps application. तो Ethereum का जो टोटल सस्टेनेबिलिटी है, जो टोटल जो सप्लाई के अंदर जो प्राइस का मूवमेंट है और जो Tokenomics है, ये इन्फ्लेशन रेट टोटल सालाना इन्फ्लेशन होने के बाद भी, Unlimited Supply होने के बाद भी आज के डेट पे इसको इतना फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि उसका यूटिलिटी इतना बढ़ चुका है, हायर इन्फ्लेशन होने के बावजूद उसको फर्क इसलिए नहीं पड़ रहा है। लेकिन हाँ, एक, एक अगर लॉन्ग रन में चलते हैं और ऐसे अगर सस्टेनेबिलिटी होता रहेगा, ऐसे लंबा चलता रहेगा, तो लॉन्ग रन पे जाने के बाद में थोड़ा कुछ दिक्कत आ सकता है। अगर ऐसे समझो आज के डेट पे दस एप्लीकेशन बन चुका है Ethereum के ब्लॉकचेन पे, समझो अगला दस साल के बाद में सौ एप्लीकेशन बन चुका होगा, तो ऑटोमेटिकली उसकी जो इन्फ्लेशन रेट तो वैसी वैसी रह रहा है, लेकिन लोगों के अंदर जो उसके एक्सेप्टेंसी, उसके गैस भी और बढ़ रहा है, तो बर्निंग भी ज्यादा हो रहा है उसके ऊपर से, तो प्राइस के ऊपर कुछ इंपैक्ट नहीं आ सकता। इसे बड़े बड़े प्रोजेक्ट में इसीलिए टाई जो रहता है ना, प्राइस इंपैक्ट थोड़ा कम होता है। और एक चीज आपको बता रहा हूँ, और एक चीज ऐसा है, उसका कॉन्सेप्ट ऐसा कहता है जैसे कि जितने लोगों ने अभी तक होल्डिंग करके रखे हैं, उनमें से कुछ ऐसे लोग होंगे जिनका, जिन्होंने जो प्राइवेसी, जो प्राइवेट फ्रेज रहता है, जैसे डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन जो रहता है, डिसेंट्रलाइज लॉक जो रहता है अपना, जैसे कि अपना हो गया ट्रस्ट वॉलेट हो गया, या फिर अपने मेटामास्क वॉलेट हो गया, जो डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन के तौर पे बना हुआ जो वॉलेट है, तो डी एप्स वगैरह जो वॉलेट है उसी वॉलेट का जो पास फ्रेज रहता है, समझो आप भूल गए तो आपका रखा हुआ Ethereum तो गया। तो ऐसे बहुत सारे लोग रहेंगे जिन्होंने अपनी टोकन या फिर कॉइन को खो दिए, ठीक है, क्योंकि उन्होंने भूल चुके हैं उनके पास फ्रेज वगैरह। ऐसे बहुत सारे लोग हर साल आते हैं जो कि अपने टोकन या फिर कॉइन को भूल जाते हैं, तो वो तो सप्लाई में तो दिख रहा है लेकिन एक्चुअल में सप्लाई में नहीं है, क्योंकि वो रहने के बावजूद उसका कुछ काम नहीं है, ना वो सेल को कर पाएंगे ना वो कुछ कर पाएंगे। तो इसीलिए ऐसे भी कुछ लोग होते हैं। और साथ से और भी कुछ लोग हैं जिन्होंने कॉइन को तो रख लिया अपनी ट्रस्ट वॉलेट में या फिर अपना मेटामास्क वॉलेट में, लेकिन कुछ कारण की बसत, कुछ कारण की वजह से वो डेथ हो गया उनका। तो उन्होंने तो किसी को तो बता के नहीं गया ना अपनी मेरी पास फ्रेज क्या है, तो ऑटोमेटिकली वो जो जो कॉइन था, वो जो कॉइन था वो एक्चुअल में सप्लाई में तो दिख रहा है लेकिन वो एक्चुअल में है ही नहीं। तो ऐसे ही कुछ जो अमाउंट ऑफ टोटल जो ट्रांजैक्शन, टोटल जो कॉइन है वो जितना अमाउंट होता है वो अमाउंट भी टोटल सप्लाई में भी फर्क पड़ता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अभी आपको मैं दिखाता हूँ सालाना लोगों का जो डेथ रेट है वो कितना है, ईयरली लोगों का जो डेथ रेट है, हाँ डेथ रेट देखिए कितना है, वन थाउजेंड में से वन थाउजेंड पीपल में आज के डेट पे जो डेथ रेट है वो करीब करीब आठ पीपल है। ये देखिए आठ, यानी पॉइंट एट परसेंटेज ऑफ जो टोटल पर्सन है वो डेथ हो रहे है हर साल। और लेकिन हाँ डेथ रेट जो तो पहले था ना वो डेथ रेट धीरे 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 कम हो रहा है, ठीक है ना। यानी डेथ रेट जितना भी हो रहा है, अभी ऐसा तो नहीं ना जितने पूरा वर्ल्ड पॉपुलेशन लोगों ने क्रिप्टो खरीद कर रख लिया, तो टोटल जो वर्ल्ड पॉपुलेशन में से ओनली फोर परसेंट लोगों ने क्रिप्टो लेके रखे, उसी में से कुछ अमाउंट लोग मर रहे होंगे। तो ये भी कुछ अमाउंट इन्फ्लेशन पे, इन्फ्लेशन रेट होने के बावजूद फर्क पड़ता है, क्योंकि वो सप्लाई में होने के बावजूद वो सप्लाई में नहीं है, तो ये एक कारण है, ठीक है। और अगर हम थोड़ा सा और देखें लोगों की बर्थ रेट क्या है वो अगर चेक करें, बर्थ रेट भी वो भी वन परसेंट है, यानी डेथ रेट भी वन परसेंट है और बर्थ रेट भी वन परसेंट है। तो उस हिसाब से थोड़ा, लेकिन ऐसा तो नहीं ना कि आज अगर जन्म ले लिए तो आज का जो खरीद लिया अपनी क्रिप्टो को, ठीक है ना। तो वो उनको खरीदने के लिए अगला दस साल लगेगा, बड़े होंगे बच्चे, अभी सोलह साल सत्रह साल होगा, अठारह साल होगा, तब जाके वो क्रिप्टो को खरीदेंगे। तो अभी भी ये देखा जाए तो ये जो डेथ रेट है इसको काउंटिंग कर रहे हैं कि ऐसे भी कुछ लोग हैं जिन्होंने अभी डेथ होने के बाद में वो जो सप्लाई होने के बावजूद वो अभी सप्लाई में नहीं हो सकता है, इसलिए ये एक तरह का इम्पैक्ट डालता है, ठीक है। इसलिए Ethereum का जो प्राइस है वो बढ़ रहा है। और एक चीज आपको छोटा सा आपको मैं बताता हूँ, polkadot, polkadot में अगर चलेंगे ना वहां पे बस उन्होंने अभी तक का बर्निंग का कुछ मैकेनिज्म उन्होंने सिस्टम बनाया नहीं, इसका इन्फ्लेशन हो रहा है, लेकिन उनका रेट बढ़ने की चांसेस कहाँ कहाँ तक आ रहा है। देखिए रेट बढ़ने, बढ़ने की चांसेस ऐसा है, जब इसी ब्लॉकचेन में देखिए उनका उन्होंने क्या बोला है, यहाँ पे जितने सारे जो पैराचेन है वहां पे जो ऑक्शन होता है वो पैराचेन को खरीदने के लिए आपको दो साल के लिए मिनिमम polkadot टोकन को आपको नेटिव टोकन को लॉक करके रखना पड़ेगा दो साल तक। तो जैसे आप लॉक करोगे तो क्या होगा, एक टेम्पररी बेसिस पे वो सप्लाई क्या हो रहा है, घट रहा है, टेम्पररी बेसिस पे सप्लाई घट रहा है। और जितना सप्लाई घट रहा है, जितना अमाउंट ऑफ सप्लाई घट रहा है, उससे कम इन्फ्लेशन होगा। तो ये polkadot का प्राइस तभी बढ़ सकता है, तभी बढ़ सकता है जब बहुत सारा प्रोजेक्ट उसकी पाराचेन में आके एंट्री करना शुरू करेंगे। बहुत सारा प्रोजेक्ट लगातार कंटिन्यूसली प्रोजेक्ट जो होगा उनके पाराचेन में आके सस्टेन करेंगे। उसके साथ ही साथ कुछ ऐसा बर्निंग मैकेनिज्म करना, करना चाहिए, तब जाके उसका जो प्राइसिंग है वो थोड़ा सा सस्टेन होगा, तब जाके जो polkadot का जो प्रोजेक्ट होना ये बहुत ही नाम कर सकता है। ऐसा मेरा एक थोड़ा सा कुछ सजेशन है। polkadot का फंडामेंटल बहुत ही बढ़िया है, Tokenomics थोड़ा सा भी घटिया है, लेकिन अगर वो कुछ बाद में ही उसको चेंज भी कर सकते हैं, पॉसिबिलिटीज है। जैसे आपको पता होगा Ethereum अभी बहुत जल्दी Ethereum 2.0 लेके आ रहा है, तो उसके वजह से क्या होगा उसका, और साथ साथ हमने भी सुना है कुछ तो उन्होंने I P nine one six करके कुछ तो नाम है, आ, एक मिनट, हाँ यहाँ पे शायद मैंने पढ़ा था, वो जो है ना E I P nine six zero करके जो है वो शायद इम्प्लीमेंटेशन अभी तक किया नहीं, शायद नहीं भी करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ बात चालू है। जैसे देखिए ये सारे जो बातचीत चालू है तो उसकी वजह से कुछ तो वो वे आउट निकालेंगे सप्लाई को कुछ कम करने के लिए। तो ऐसे ही अगर polkadot कुछ लेके आता है जिसकी वजह से सप्लाई को थोड़ा सा होल्ड करके रख सकते हैं, दूसरा कुछ इंप्लीमेंटेशन करे, बर्निंग मैकेनिज्म कुछ लेके आए, तो जितना भी इन्फ्लेशन होते रहेगा उस हिसाब से उसका सप्लाई जो है रहेगा वो घटता रहेगा, तो जाके ये polkadot का जो टोकन है वो सस्टेन कर, कर पाएगा। अभी इसमें वो बोले कि दो साल के लिए आपको स्टेकिंग करना पड़ेगा, लेकिन भाई समझो एक ही साल में बहुत सारा पाराचेन आ जाएगा, एक ही साल में बहुत सारा पाराचेन आ जाएंगे, तो क्या होगा उसी साल में जो भी लोग आके वो स्टेकिंग करेंगे तो उसी साल में उस तुरंत ही सप्लाई घट जाएगा, और उसी साल में क्या होगा पूरा का पूरा polkadot का जो प्राइस रहेगा वो बहुत जल-, जल्दी से बूम करेगा। लेकिन अगले दो साल के बाद सभी के सभी वही लोग जो रहेंगे वो स्टेकिंग से निकालेंगे, तो तुरंत ही प्राइस जो रहेगा ना वो घटेगा, क्योंकि सप्लाई तुरंत ही तुरंत ही बढ़ जाएगा। तो उसकी वजह से ये इसमें थोड़ा सा डाउट ऐसा है उसका बर्निंग क्या है, स्टेकिंग करने के बाद आप बर्निंग का मैकेनिज्म क्या डाल के रखे हो जिसकी वजह से कि जो सप्लाई को थोड़ा थोड़ा घटता रहेगा, तो ही इन्फ्लेशन होने के बाद भी प्राइस बढ़ता रहेगा। तो देखिए polkadot को फिर भी आप इग्नोर मत करिएगा, छोटा मोटा कुछ अमाउंट होगा ना डाल के रखिएगा, ये एक अच्छी स्ट्रेंथेबल प्रोजेक्ट है। प्राइसिंग के लिए Tokenomics के अगर कुछ इंप्लीमेंटेशन करते हैं जरूर करेंगे, ऐसा उसके प्रोजेक्ट को ऐसे जाना नहीं देंगे, कैसे गवाही नहीं देंगे, जैसे करेंगे तब आप थोड़ा सा और ज्यादा डाल देने का पैसा, लेकिन अब भी छोटा मोटा कुछ डाल के जरूर रखिएगा, इसको अब प्लीज मिस मत करिएगा, ठीक है ना। अच्छी प्रोजेक्ट बन सकता है लॉन्ग रन में जाके, आपको मिनिमम पांच साल तो वेट करना पड़ेगा। बीच में से कुछ अगर कुछ ऐसा बूम आके प्रोजेक्ट बहुत जल्द ज्यादा आ जाए ऑक्शन में तो, तो आपको पता नहीं चलेगा, उसी साल शायद दस गुना ही प्रॉफिट दे सकता है आपको एक ही साल में। लेकिन उसके बाद थोड़ा सा अगर बर्निंग मैकेनिज्म कुछ इंप्लीमेंटेशन करते तो बढ़िया, नहीं तो दस गुना प्रॉफिट लेकर निकल जाना भाई, ठीक है ना। ये polkadot के बारे में बताना है। और जी आपको थोड़ा सा आपको मैं अलग से कुछ एक टिप्स देना चाहता हूँ। शायद यहाँ पे मैंने ओपन किया था, कहाँ गया, चलो ठीक है, ज़्यादा उसमें मैं आपको थोड़ा सा बात कर लेता हूँ। यहाँ पे डी फाइव, ओके हाँ डी फाइव लामा, यहाँ पे जितने सारे जो प्रोजेक्ट होते हैं, जितने सारे ब्लॉकचेन चेन होता है यानी स्मार्ट चेन, तो उसी स्मार्ट चेन में जितने सारे नया नया प्रोटोकॉल्स बनता है, नया नया प्रोजेक्ट डी एप्स बनता है, तो उनको टोटल वैल्यू लॉक करना पड़ता है। तो अभी के डेट पे सबसे ज्यादा अगर वैल्यू लॉक हुआ वाला जो चेन है वो है Ethereum, यानी सबसे ज्यादा Ethereum जो है ना वो बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है। टोटल वैल्यू लॉक में से 36 बिलियन का टोटल वैल्यू लॉक है, उसी की वजह से उसका प्राइस जो है ना इतना इफेक्ट कर रहा है, प्राइस इतना सस्टेन कर रहा है, क्योंकि उसका इतना अमाउंट का जो Ethereum है ये लॉक है। अभी और एक चीज देखिए, पॉलीगॉन मैटिक में 22% का हाइप दिख रहा है लास्ट सेवन डेज में, ठीक है ना। ये बहुत एक अच्छी साइन है पॉलीगॉन मैटिक के लिए, क्योंकि बहुत सारा प्रोजेक्ट बन रहा है, 291 प्रोजेक्ट ऑलरेडी बन चुका है। और एक चीज है, आप इग्नोर मत करिएगा, ये है ट्रॉन। ट्रॉन में आप देखोगे ना, ट्रॉन में एक मिनट इसको थोड़ा सा, हाँ ट्रॉन में अगर देखोगे ना, अभी तक का 10 प्रोटोकॉल तो बन चुका है, लेकिन टोटल वैल्यू लॉक अगर देखोगे ना 5.64 बिलियन डॉलर है, जो कि बाइनेंस स्मार्ट चेन के भी ऊपर हो चुका है। तो कुछ तो लग रहा है भाई, अभी ट्रॉन को थोड़ा सा इग्नोर मत करिएगा, ये जैसे बुलरन आएगा ना ट्रॉन के अंदर थोड़ा सा पंपिंग दिखने को मिल सकता है, ठीक है ना। ये थोड़ा सा सीक्रेट न्यूज है, आप थोड़ा सा पकड़ के चले, ट्रॉन को आप इग्नोर मत करिएगा। यहाँ पे चुपके से बहुत सारा वैल्यू लॉक हो रहा है नया नया प्रोजेक्ट बनने के लिए, ठीक है। ये थोड़ा सा टिप्स आपको देना चाहता हूँ। हाँ, और भाई मुझे शायद कोई पूछ रहे थे कि एक्सएक्स नेटवर्क टोकन को हम कहाँ से खरीदेंगे। एक्सएक्स नेटवर्क भाई टोकन नहीं, ये कॉइन है, तो ये कॉइन को आप खरीदने के लिए अभी तक कोई डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पे अभी लिस्टेड हुआ नहीं है, बस सेंट्रलाइज एक्सचेंज पे लिस्टेड हुआ है, जो कि यहाँ पे दिख रहा है आपको साइटेक्स और एक है MEXC। ये दो तरह का जो एक्सचेंज है यहाँ पे यूएसडीटी के पेयर पे मिल रहा है, वहाँ पे आप अकाउंट खरीद सक, खोल के यहाँ पे खरीद सकते हो। अभी कुछ भाई ने पूछा था कि इसका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस क्या है। देखिए, कोई भी ब्लॉकचेन जो होता है, जिनका टोकन की, जिनकी कॉइन की खुद की ब्लॉकचेन होता है, उनकी स्मार्ट चेन होता नहीं, क्योंकि स्मार्ट चेन मतलब ही होता है कि उसके अंदर जो बना हुआ कोई टोकन रहेगा। जैसे आपको पता होगा Ethereum स्मार्ट चेन पे बना हुआ उसकी खुद की नेटिव टोकन का नाम है ERC20, लेकिन ये एक्सएक्स नेटवर्क का अभी तक उसका स्मार्ट चेन बना नहीं है। एक्सएक्स नेटवर्क ऐसा नेटवर्क है जहां पे कि दूसरा डिसेंट्रलाइज ऐप बनेगा, ना कि दूसरा टोकन बनेगा। तो इसलिए अपना ये खुद का स्मार्ट चेन बनाया नहीं है। और अगर आपको एक्सएक्स नेटवर्क खरीदना है तो खरीदने के लिए आपको सेंट्रल एक्सचेंज पे जाके खरीदना पड़ेगा। ये ना ही यूनिस्वैप पर मिलेगा, ना ही आपको पैनकेक स्वैप पर मिलेगा। जैसे देखो आप बिटकॉइन पकड़ो, बिटकॉइन को भी आप पैनकेक स्वैप से खरीद नहीं पाओगे। अगर आप बिटकॉइन को पैनकेक स्वैप पर खरीदने जाओगे तो आपको मिलेगा बीटीसी भी, ना कि रियल बिटकॉइन। तो बीटीसी भी जो है ना वो एक तरह का टोकन है, बीटीसी के प्राइस के साथ में ये रैप किया गया है जो कि बाइनेंस स्मार्ट चेन पे बना हुआ मिलेगा, क्योंकि पैनकेक स्वैप कहाँ से कहाँ पे बना हुआ है, बाइनेंस स्मार्ट चेन पे बना हुआ है। तो इसलिए यहाँ पे जो भी आपको टोकन मिलेगा सब कुछ बाइनेंस स्मार्ट चेन पे बना हुआ टोकन मिलेगा। तो बीटीसी भी अगर खरीद के आप रख रहे हो पैनकेक स्वैप में तो आपको रियल बीटीसी नहीं मिलेगा, रियल नेटिव कॉइन नहीं मिलेगा, आपको बीटीसी भी मिलेगा। ऐसे अगर यूनिस्वैप पे जाओगे आपको रियल बिटकॉइन नहीं मिलेगा, आपको रैप बिटकॉइन मिलेगा, जो कि Ethereum ब्लॉक Ethereum के स्मार्ट चेन पे बना हुआ एक बिटकॉइन का टोकन है जो कि रैप किया गया उसी वैल्यू के साथ में। तो वैसे ही एक्सेस नेटवर्क ने अपना खुद का अभी तक कोई स्मार्ट चेन बनाया नहीं कि टोकन बनाया नहीं जो कि उसी के वैल्यू के तरह एक रैप होकर रहे। तो इसीलिए आपको कोई भी डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन पे, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पे ये एक्सेस नेटवर्क का जो कॉइन है मिलेगा नहीं। आपको खरीदने के लिए आपको जाना पड़ेगा एमईएक्स एक्सचेंज या फिर आ, कौन सा एक्सचेंज नाम क्या है उसका मैं अभी भूल गया, C I T है, C I T E X, साइटेक्स करके जो एक्सचेंज वहां पे आपको मिल सकता है। ओके, तो आज का वीडियो मैं यहाँ पे खत्म करता हूँ। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक करिए एंड जरूर आप सब्सक्राइब करिए एंड आपका ख्याल जरूर रखिए।